पहला क्वेश्चन देखिए, इस टाइप का क्वेश्चन आप लोगों ने सॉल्व किया होगा, ठीक है। इस तो जब भी आप लोगों को ऐसी सवाल दिखे, आप लोगों को कुछ नहीं करना है। अब तीस है तो तीस का ऐसा फैक्टर करना है, दो ऐसा फैक्टर करना है जिनके बीच का डिफरेंस जो है एक हो, ठीक है। पाँच छक्का तीस, तो पाँच और छः का डिफरेंस जो है एक है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए प्लस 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 सभी जगह प्लस है, तो आपका जो है बड़ा वाला जो है वो उत्तर हो जाएगा, ठीक है। सी वाला ऑप्शन आपका सही है। दूसरा प्रश्न देखिए, एक वृत्ताकार मैदान है, उसके चारों ओर एक वृत्ताकार सड़क है, तो वृत्ताकार मैदान है और इसके चारों ओर जो है सड़क है। उस सड़क के बाहरी वृत्त और आंतरिक वृत्त की परिधियों का अंतर छाछठ मीटर है। सड़क की चौड़ाई पूछी गई है, ध्यान से देखिएगा। तो बाहरी वृत्त की अगर त्रिज्या मान लें वो आर है, अंदर की त्रिज्या मान लें आर, स्मॉल आर, ठीक है। तो अगर capital R minus small R करेंगे तो आपकी क्या आ जाएगी, सड़क की चौड़ाई, ठीक है। सड़क की चौड़ाई कैसे आएगी, बाहरी वृत्त की त्रिज्या माइनस अंदर की वृत्त की त्रिज्या, ठीक है। तो रोड की चौड़ाई जो है आप लोगों को निकल जाएगी। आप लोगों को सवाल में दिया गया है उनकी परिधियों का अंतर, परिधि टू पाई आर होती है, ठीक है, यानी दो पाई कॉमन हो जाएगा तो क्या बचेगा, आर माइनस आर, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये किसके बराबर है, छाछठ मीटर के बराबर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ से काट देंगे तैंतीस, ठीक है, आर माइनस आर क्या हो जाएगा, तैंतीस, पाई का मान बाईस बटे सात होता है, तो यहाँ पे ठीक है सात बटे बाईस, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तीन तैंतीस, तो आर माइनस आर, ठीक है, आर माइनस आर यानी सड़क की चौड़ाई इक्कीस बटे दो, ठीक है, इक्कीस बटे दो यानी ये आ जाएगा आपका दस दशमलव पाँच मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन आपका सही है। तीसरी सवाल है, यदि x बराबर under root five plus under root six तो x plus one upon x का मान क्या होगा। तो सबसे पहले आप लोगों को वन अपान एक्स का मान निकालना पड़ेगा। तो देखिए कुछ इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं, वन अपान एक्स यानी one upon under root five plus under root six परिमेयीकरण करेंगे तो कुछ इस प्रकार जो है आपका आ जाएगा कड़ी में छः माइनस कड़ी में पाँच, ठीक है। तो आप लोगों को निकालना है x plus one upon x, तो कड़ी में पाँच प्लस कड़ी में छः, ठीक है, कड़ी में छः माइनस कड़ी में पाँच, तो ये वाला तो कट जाएगा, यानी दो कड़ी में छः जो है आपका आंसर आएगा, डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न देखिए, ए का मान दिया गया है, बी का मान दिया गया है, सी का मान दिया गया है। आप लोगों को ज्ञात करना है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. तो आप लोगों को जो है पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देखिए ध्यान से, ए का मान दो सौ पच्चीस है, बी का मान दो सौ छब्बीस, सी का मान दो सौ सत्ताईस। तो आप लोग जो है बस इकाई का अंक ज्ञात कर लीजिए, आप लोगों का क्वेश्चन जो है सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इकाई का अंक क्या है, पाँच। तो अगर पाँच का यहाँ पे क्यूब करेंगे तो इकाई का अंक क्या आएगा, पाँच ही आएगा।
यहाँ पे देखिए छः छः का क्यूब करेंगे तो इकाई का अंक जो है छः ही आएगा। यहाँ पे देखिए सात का क्यूब करेंगे तो इकाई का अंक जो है तीन आएगा, तीन सौ तिरालीस होता है इकाई का अंक तीन। अब यहाँ पे देखिए तीन इकाई का अंक क्या है, पाँच छः सात, ठीक है। तीन पचे पंद्रह छक्का नब्बे, यानी इकाई का अंक तो यहाँ पे जीरो आएगा। छः पाँच ग्यारह तीन चौदह, चौदह में इकाई का अंक क्या है, चार है, यानी जो भी उत्तर आएगा इकाई का अंक चार होगा। पहला वाला ऑप्शन आपका सही है। पांचवा प्रश्न है, पंद्रह मेजों का लागत मूल्य यानी क्रय मूल्य बीस मेजों के विक्रय मूल्य के बराबर है, हानि प्रतिशत क्या है। दिया गया है पंद्रह गुणे सी पी, पंद्रह का लागत मूल्य बीस मेजों के विक्रय मूल्य के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग जो है एस पी और सी पी इन दोनों का मान जो है निकाल सकते हैं। क्या आएगा, पंद्रह बटे बीस, क्रय मूल्य बीस है, विक्रय मूल्य पंद्रह है, यानी क्या होगी, हानि होगी, ठीक है। तो हानि कितने की होगी, पाँच की होगी, ठीक है। पाँच की हानि होगी बीस पर गुणे सौ, ठीक है। तो क्या आ जाएगा आपका पच्चीस प्रतिशत। सी वाला ऑप्शन आपका सही है। क्वेश्चन नंबर छः, एक व्यक्ति को बीस परसेंट वेतन वृद्धि प्राप्त होने पर उसका वेतन चौबीस हज़ार, तो उसका पहले का वेतन क्या था, बीस परसेंट वृद्धि यानी एक सौ बीस का मान जो है वो बराबर है चौबीस हज़ार के, ठीक है। तो काटेंगे तो एक का मान जो आएगा वो दो हज़ार आएगा, ठीक है। आपको निकालना है पहले का वेतन यानी सौ का मान, तो क्या आएगा बीस हज़ार।